हेलो स्टुडेंट्स क्लास ओफ अचीवर्स में आपका स्वागत है और देखिए हम सोल कर रहे थे क्लास एड़ की एकसराई 9.5 आज इसके कोसर नंबर 5 का फर्स्ट पार्ट करेंगे कोसर नंबर 4 जो वो कंप्लीट कर दिया है प्ले लिस्ट का लिंक आपको नीचे डिस्क्र होल स्केर के देखिए इसमें हम पहले यह लेंगे लेफ्ट एंड साइड टो वो हमारी यह है 3 x plus 7 का होल स्क्राइब माइनस 84 x क्योंकि एक्वॉल टू का साइगा है तो इसका मतला है लेफ्ट एंड साइड जो है राइट एंड साइड के बराबर है तो हमें भी यह तो इसका मतलब है 3X का square plus 7 का whole square plus 2 multiplying by A multiply by B और minus 84 exactly ऐसी आजाएगा अब 3 के square का मतलब 3X square का मतलब 3 का square हो जाएगा जो कि बनेगा 9 और X का स्क्वेर जो X स्क्वेर ही होगा प्लस 7, 7 जो 49 और 7, 3 जो 21 और 21 को मल्टिप्लाई करा 2 से तो 42X माइनस 84X हो जाएगा और यह बन जाएगा 9X स्क्वेर प्लस 49 प्लस माइनस माइनस हो जाएगा देखिए 84 में से माइनस कर देंगा 42 को तो 42 ही बचेगा हमारा साइन बड़े गाएगा तो माइनस 42X अब इसको बस रियर्रेंज करेंगे तो पहले X स्क्वेर वाली टर्म हो जाएगी फिर X वाली और उसके बाद constant यह आया हमारा left hand side को sold करके आप करेंगे देखिए right hand side को sold उसको यहीं कर देता हूँ तो right hand side हमारी है 3X माइनस 7 होल स्क्वेर फोर उमला लगेगा इसमें A-B whole σक्वेर का जो कि हो जाएगा A square plus B square minus 2AB तो A square plus B square minus 2 multiply by A multiply by B तो 9x square plus 49 और 7, 3 जा 21 और multiply करेंगे इसको 2 से तो आज़ेगा 42x फिर से rearrange कर लिया तो 9x square minus 42x plus 49 तो देखिए left hand side जो है वो बराबर है right hand side के और यही हमें प्रूव करना तो मुझे लगता आपको समझायाओगा किसी और कोशन में doubt about comment box में लिख दीजेगा बाकी वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद बाए